अभी गैस मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट है, sbi में खाता है, तो ऐसे में आप जब भी कहीं पे पैसे भेजते हो या फिर आपका पैसे कहीं से क्रेडिट होते हैं या फिर आप विड्रॉ करते हो, ओके, कहीं पे ट्रांसफ़र करते हो बैलेंस, तो ऐसे में आपको कुछ ना कुछ reward पॉइंट आपको देखने के लिए मिलते हैं इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट में। ओके, तो इसके बारे में काफ़ी लोगों को पता होता है, तो काफ़ी लोगों को पता नहीं होता। जिन लोगों को पता नहीं होते उन लोगों को कहना चाहता हूँ इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, क्योंकि इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट में जब भी हम लोग ट्रांजेक्शन करते हैं हमें reward पॉइंट दिया जाता है sbi की तरफ से। उस reward पॉइंट की मदद से आप अपने फ़ोन में recharge कर सकते हो या फिर डीटीएच का recharge कर सकते हो, बिल पे कर सकते हो या फिर बैंक में भी आप एडिट कर सकते हो अमेजन पे बैलेंस के थ्रू ऐड करके। ओके, तो अगर आपको ये सब जानना है तो फिर इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना होगा बिना स्किप किए, क्योंकि sbi की खाता अगर आपका है और ऐसे में इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट है तो reward पॉइंट आपको काफ़ी सारे मिले होंगे। तो ऐसे में उस reward पॉइंट को किस तरह से यूज़ करना है वही मैं आपको बताऊंगा। ओके, और आपका recharge भी हो जाएगा। तो चलिए गाइस, मैं अभी आपको लेके चलूँगा मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, उधर ही जाके मैं आपको ये सब प्रोसेस बताने वाला हूँ। आपका जो भी sbi का इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट है सबसे पहले लॉगिन कर लेना है ऑनलाइन sbi पे आके, और उसके बाद आपको कुछ reward पॉइंट आपको देखने के लिए ज़रूर मिले होंगे sbi की इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट में। जब भी हम लोग कहीं पे ट्रांजैक्शन करते हैं, पैसे भेजते हैं या फिर पैसे आते हैं, लेन देन जब भी करते हैं, हमको कुछ reward पॉइंट sbi की तरफ से दिया जाता है। ओके, उन reward पॉइंट की मदद से आप लोग recharge कर सकते हो अपने फ़ोन में, डीटीएच का भी recharge कर सकते हो, चाहे तो इस पैसे को आप अमेजन पे वॉलेट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो फिलहाल अभी मैं आपको बताऊंगा आप लोग recharge कैसे कर सकते हो इस पॉइंट की मदद से। तो और अगर आप अमेजन पे में ऐड करना चाहते हो तो उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहो तो देख सकते हो। तो चलिए अभी recharge करेंगे, आपको कैसे करना है वो बताऊंगा। उसके लिए आपको देख सकते हो नीचे एक ऑप्शन दिया गया है sbi reward, तो आपको सिंपल इसमें क्लिक कर देना। देख सकते हो नीचे दिया गया ऑप्शन, चलिए क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएंगे, जैसे कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर देख सकते हो कितना पॉइंट मेरे पास है, आप देख सकते हो 560 पॉइंट मेरे पास है, यानी 560 का बैलेंस है मेरे पास। और लास्ट ट्रांजेक्शन कब किए थे आप, अगर click here for last 10 transaction में क्लिक करेंगे तो आपको दिखाया जाएगा कितना पॉइंट का आप कब ट्रांजेक्शन किया था। ओके, और अगर इस पॉइंट को आप रिडीम करना चाहते हो, ओके, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, लास्ट में देख सकते हो click here to redeem your point लिखा गया, सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। चलिए क्लिक करते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर एक छोटा सा डिस्क्लेमर होंगे, आपको सिंपली इसको रीड कर लेना है, चाहे तो रीड कर सकते हो नहीं तो इसे छोड़ सकते हो। मैं ऑलरेडी पहले से रीड कर चुका हूँ इस डिस्क्लेमर को। उसके बाद आपको I agree में क्लिक करना है। चलिए क्लिक करते हैं I agree में। जैसे आप I agree पे क्लिक करेंगे आपको एक नया वेबसाइट पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट की तरफ से। जैसे कि देख सकते हो sbi reward लिखा गया बीच में और गोल गोल घूम रहा है। ओके, और घूमने के बाद यहाँ पर एक नया वेबसाइट ओपन हो जाएगा, जैसे कि देख सकते हो। ओके, शॉप एक ओपन हो चुका है। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन हमें देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि ई कॉमर्स है, गिफ्ट वाउचर है, recharge का ऑप्शन है, चैरिटी है, ऑफर है, मूवी है, ट्रेवल है। ओके, तो इस तरह का काफ़ी सारे ऑप्शन आपको इधर देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, तो वो भी आपको क्या करना है, recharge में क्लिक करना है, क्योंकि मुझे अभी recharge करना है और इसलिए यहाँ पर मैं मोबाइल recharge को सिलेक्ट करूँगा। आप चाहे तो डीटीएच का कर सकते हो, बिल पे भी कर सकते हो। चलिए अब recharge बिल पेमेंट में क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर मोबाइल recharge का ऑप्शन होंगे, डीटीएच recharge का ऑप्शन होंगे, बिल पेमेंट का ऑप्शन होंगे। तो मुझे अभी मोबाइल recharge करना है, इसलिए मोबाइल recharge में क्लिक किया। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, ऑपरेटर सेलेक्ट करना है, कौन सा सिम आपका है वो सेलेक्ट करना है, अमाउंट आपको एंटर करना है। उसके बाद I F में क्लिक करना है और नीचे आपको कॉन्फर्म में क्लिक कर देना है, यानी कंटिन्यू कर देना है। ओके, जैसे कंटिन्यू करेंगे यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन होगा, प्रोसीड करना पड़ेगा, सामरी आ जाएगा आपका। फिलहाल मैं ब्लर रखा हूँ डिटेल्स को। ओके, और यहाँ पर आपका ऑर्डर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आप कितना कॉइन का इस्तेमाल कर रहे हो यहाँ पर सब कुछ दिखाया जाएगा। मैं एक सौ उन्नीस रुपया का यहाँ पर recharge कर रहा हूँ और मेरे अकाउंट से पॉइंट कितना काट होने वाला है फोर सेवेंटी सिक्स, जैसे कि देख सकते हो। ओके, और उसके बाद आपको अभी मेक पेमेंट में क्लिक करना पड़ेगा। चलिए मेक पेमेंट करते हैं। जैसे मेक पेमेंट में आप क्लिक करेंगे, जैसे आप मेक पेमेंट में क्लिक करेंगे आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएंगे, वो डालना पड़ेगा, यानी इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट में जो मोबाइल नंबर आपका ऐड है उसी में ओटीपी आएंगे, वो यहाँ पर आपको फिल करना है और उसके बाद कॉन्फर्म में क्लिक कर देना है। चलिए मेरा ओटीपी मैं डाल देता हूँ जल्दी से, उसके बाद कॉन्फर्म करते हैं। ओके, तो देख सकते हो मैं कॉन्फर्म में क्लिक कर दिया, तो आपको भी कॉन्फर्म कर लेना है ओटीपी डाल के। जैसे आप कॉन्फर्म करेंगे यहाँ पर देख सकते हो रिक्वेस्ट प्रोसेसिंग हो रहा है। ओके, प्लीज़ वेट करने के लिए हमें बताया गया, थोड़ा टाइम हमें वेट करना है, तो उसके बाद गाइस ऑर्डर हो जाएगा ये चीज़। जैसे कि ऑर्डर सक्सेसफुली हो चुका है, आप देख सकते हो यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। Congratulation your order has been placed successfully, यानी हमने recharge कर लिए फाइनली अपनी मोबाइल नंबर पे। तो मेरे फ़ोन में अभी recharge हो चुका है, एक सौ उन्नीस रुपया का जियो का recharge किया हो। आप भी इस तरह से reward points की मदद से अपने फ़ोन में recharge कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होंगे आपको। गाइस कैसा लगा आज की इस वीडियो में जो जानकारी दिया, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होंगी। वीडियो अगर पसंद आते हैं वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। मैं इसी तरह का जानकारी हेल्पफुल कंटेंट आप लोगों के लिए रोजाना लाते रहता हूँ। इसमें सब्सक्राइब करेंगे, आने वाले समय में आपको काफ़ी कुछ जानकारी इस चैनल के ऊपर देखने के लिए मिलेंगे।